भूमाफियाओं का मनोबल बढ़ते जा रहा है और हमारा ज़मीन का खरीद बिक्री को धड़ल्ले से करने की कोशिश कर रहे हैं। तीन एकड़ ज़मीन को गलत वंशावली बनाकर भूमाफियाओं ने खरीद बिक्री कर दिया है, जिसमें गुरगाई मौजा के खाता संख्या छः, प्लॉट संख्या छः सौ अड़सठ, मौजा गुरगाई, थाना नंबर उनहत्तर और यह ज़मीन हमारे दादाजी गणपत साहू, झलकू साहू, हरि साहू ने उन्नीस में ओरमांझी ग्राम गुड़ू निवासी केशव कुंवर पति लच्छू साहू से खरीदा था।
जिस ज़मीन को उन्नीस में गणपत साहू, झलकू साहू और हरि साहू ने केशो कुंवर से खरीदा था, उस ज़मीन पर अब बिचौलियों की गिद्ध दृष्टि पड़ गई है। यह ज़मीन ओरमांझी के गुरगाई और गुड़ू मौजा में है। अब तक जो ज़मीन बिचौलिए थे, उन्होंने 2017 के बाद गुरगाई मौजा के खाता छः के प्लॉट संख्या छः सौ अड़सठ का चार एकड़ ज़मीन गलत तरीके से बेच दिया। उसके लिए तत्कालीन जो मुखिया थे, उन्होंने गलत वंशावली सत्यापित किया। यह गड़बड़ी तब सामने आई जब सखीचंद साहू के जो परिजन थे, उन्होंने ओरमांझी अंचल जाकर यह पता लगाया कि 2017 तक जिस ज़मीन का रसीद इनके नाम से कट रहा था, यानी गणपत साहू वगैरह के नाम से, वह अचानक कैसे मिल्का कुम्हार के नाम से 2024 में परिवर्तित हो गया। इस संबंध में इन्होंने कई अर्जियां भी दी। तब पता चला कि एक जो है ओरमांझी अंचल का एक गैंग है जो हल्का कर्मचारी से मिलके सीओ तक, अंचल अधिकारी तक इस तरह की गड़बड़ियां कर रहा है। और पंजी टू में अभी भी गणपत साहू का नाम दर्ज है, पर एनआईसी के लोगों के साथ मिलकर यह मिल्का कुम्हार के जो परिजन हैं या जो अन्य हैं, उन्होंने बबलू साहू, रमेश साहू और अन्य ने जो इनकी ज़मीन जो थी खाता संख्या छः के प्लॉट नंबर छः सौ अड़सठ, इसकी गलत तरीके से बिक्री की, इसकी जांच होनी चाहिए। और यह भी होना चाहिए कि कैसे 2018 से जब सखीचंद साहू के परिजन लगातार रिकॉर्ड में करेक्शन करने का जो आवेदन दे रहे हैं, उस पर कोई सुनवाई अभी तक अंचल अधिकारी नहीं कर रहे हैं। वर्तमान अंचल अधिकारी को भी इन्होंने अर्जी दी है कि इनका रेक्टिफिकेशन किया जाए और जो मिल्का कुम्हार ने गलत तरीके से जो गुड़ू मौजा का ज़मीन है, जिसका प्लॉट नंबर 1112 और 1113 अपने खाता नंबर में चढ़ा लिया है, उसकी भी जांच होनी चाहिए। यानी उपायुक्त जो सभी अंचलों के हेड होते हैं, प्रमुख होते हैं, उन्हें भी landScam की इन गड़बड़ियों पर बारीकी से नज़र रखनी चाहिए और पूरा जो सिस्टम है बिचौलियों का, उस पर लगाम कसनी चाहिए। स्थानीय थाना को भी चाहिए कि वह किसी भी मुखिया की अनुशंसा को पहले देखें, परखें और उसमें जो गलत तरीके से जो दावे किए जा रहे हैं और उस आधार पर जो फर्जी दस्तावेज बनाकर रजिस्ट्री हो रही है उस पर अंकुश लगाया जाए। आइए सुनते हैं क्या संजय कुमार इस संबंध में कह रहे हैं।
हम लोग का खरीदगी ज़मीन मौजा गुरगाई, थाना नंबर उनहत्तर, प्लॉट नंबर छः सौ अड़सठ, खाता छः, कुल रकबा चार एकड़ है, जिसे ओरमांझी ग्राम निवासी नेहरू साहू, चतुर साहू, बबलू साहू और इनके परिवार के सभी लोगों ने गलत वंशावली बनाकर गलत वंशावली को सत्यापित करा लिया है और उस ज़मीन को गलत तरीका से बेच दिया है। जब इस बात का हमें पता चला तो इसके बारे में हमने छानबीन किया तो हमें इसकी जानकारी मिली और हमने संबंधित थाना प्रभारी, ग्रामीण पुलिस अधीक्षक, वरीय पुलिस अधीक्षक, अंचल अधिकारी, कर्मचारी एवं सीआई को इसके बारे में जानकारी दे दिया है, लेकिन अभी तक हमें किसी तरह का कोई भी मदद नहीं मिल पा रहा है।